ज़रूर जानना चाहेंगे कि हमने इस बने गड़बंदन में कांग्रेस पार्टी को शामिल क्यों नहीं किया है जबकि इस समंद में आप लोगों को भी ये मालूम है कि आजादी के बार काफी लंबी अब्दी तक केंदर वे उत्तर पर देश सही देश के अधिकांस राज्यों में भी जादा तर्यां कांग्रेस पार्टी नहीं एक सत्र राज किया है गटबंदन को लेकर कांग्रेस पार्टी के बारे में यह बात भी सर्विदित है कि बीएस पी वे सप्पा को कांग्रेस पार्टी के साथ चुनाबी गटबंदन करने से कोई खास लाब मिलने वाला नहीं है क्योंकि इस मामले में हमारा अभी तक का अनुभव यह राह है कि इनके साथ गटबंदन करके चुनाब लड़ने से हमें छोड़ी गई सीटों पर इस पार्टी का अपना अधिकांस वोट ट्रांसफर नहीं होता है और वे जादा तर बीजेपी वे अन्य जातिवादी पार्टियों को ही चला जाता है या फिर जान बूज कर एक सोची समझी रननेती के तहर उसे अंदर अंदर ट्रांसफर भी कर दिया जाता है जबके हमारे पार्टि से जुड़ा पूरा का पूरा बोट एक तरफा हमारे साथ गड़बंदन की गई किसी भी पार्टि को पूरी मानदार इसे ट्रांसफर हो जाता है जिससे कांग्रेस पार्टी जैसी पार्टियों को तो हमसे पूरा लाम मिल जाता है लेकिन हमारी जैसी इमानदार पार्टियों को इनसे इसका कोई खास लाम मिलने वाला इनसे कोई खास लाम नहीं मिल पाता है और इससे फिर हमारी पार्टी का बोट परतिशत और कम हो जाता ह जिसका कड़वा अनुभव हमने यहां उत्तर परदेश में ही सन 1996 में विधान सबा के हुए आम चुनाम में कांग्रेस पार्टी के साथ गडबंदन करके किया भी है